नमस्कार आपके स्वागए देशनी जुनिया में आपके साथ मैं पूना हूँ दिग्विजे सी को राजनी दिका चानक के यू ही नहीं कहा जाता 2018 में 15 साल बाद जब MP में कॉंग्रेस की सरकार बनी तो उसमें दिग्विजे की एहम भूमिगा रही फिर प्रदेश भर में घूमें और कई धड़ों में बटी कॉंग्रेस को एक जुट करने का काम किया कॉंग्रेस की सत्ता में वापसी को लेकर दिग्विजे सी इस बार भी यही रोल निभा रहे हैं लेकिन इस बार उनका कुछ और मकसद भी है वे एक तीर से कई निशाने लगा रहे हैं सुना है कि दिग्विजे सी कॉंग्रेस कारकरताओं को एक जुटता का पार्ट पढ़ाने के साथ ही प्रदेश सरकार के मंतरियों और बीजेबी के विधायकों के बारे में पुरी जानकारी लेते हैं मतलब उनके हर उस काम को चिठा तयार करते हैं जिसे उने जनता के दर्बार में घेरा जा सके इसकी एक बान की उसे में देखने को मिली जब हाल ही में एक मंतरी ने दिग्विजे को लेकर बयान दिया तुन्होंने मंत्री को यह बता दिया कि उनके बेटे ने कितनी जमीने खरीदी हैं और किसके नाम पर रिजिस्टर कराई है साफ है दिगी राजा मंत्रियों की कुनली तियार कर रहे हैं वो इन स्वीटों पर ज़्यादा वक्त दे रहे हैं जो मंत्रियों के विदानसभा शेतर हैं सुना तो ये भी है कि दिगविजय बीजेबी के ऐसे नेताओं के भरोसे मंद और करीबियों से संपक्त कर रहे हैं जिनका अस्थानी स्थर पर प्रभाव है लेकिन वे हाशे पर हैं इनमें ऐसे नेता भी हैं जिने विदानसभा चनाओं में टिकेट नहीं मिलने की उम्मीद है यहां तक जानकर जुटा रहे हैं कि प्रशासन में कौन-कौन से अधिकारी है जो सरकार के इशारे पर आउट आफ वेज आकर काम कर रहे हैं यह भी सुना है कि दिखविजैसी जिस चले का दोरा करने चाहते हैं तीन-चा दिन पहले ही उनकी टीम वहां पहुंच आती है खास बात यह कि टीम के सदे से MP के नहीं बल्कि दिल्ली के होते हैं जो पहले ही पुरा फीडबेक ले लेते हैं और दिग विजन सी को इसकी चानकरी दे देते हैं इसी के साथ बने रहे इचलेश इंडिया के साथ दन्यवाद